नमस्कार, मैं डॉक्टर नवनीच सांगवान, बिकॉम पार्ट वन EFM पेपर फैस्ट बिजनस एकनॉमिक्स है, उसमें हम लोगोंने लास्ट वीडियो में अपके डिफरेंट जो यूटिलेटी अनलेसिस होता है, उसके अजंप्शन्स बगरे के बारे में डिस्कस करा था, या फिर वो कौन-कौन सी कंडिशन्स होती हैं जिसमें यूटिलेटी को कैल्कुलेट करा जाता है, या मीजर करा जाता है, आज इस वीडियो में एक नया और इंपोर्टेंट टॉपिक जो जनरली एक्जामिनेशन में आता रहता है, उसके बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ, जो है आपका लॉफ डिमनिशिंग मार्जनल यूटिलिटी, सिमान्त उप्योगिता हास्नियम, इस लोग को प्रॉपाउंड करने का जो श्रे है, वो एक फ्रांसिस एकोनोमिस्ट है, उनको जाता है, जिनका नाम एच एच गोसेन है, और इसलिए इस लोग को एच एच गोसेन का फैस्ट लोग भी बोला जाता है, उनका प्रथम नियम भी बोला जाता है, अलागि इस लोग को प्रपाउंड है वो इन्होंने 1854 में करा था 1854 में बट इससे chronological law of diminishing marginal utility है या फिर क्रमागत सीमान तुपयोगिता हासनियम करने का जोश्रे है वो प्रोफेसर अलफेड मार्शल को जाता है अब इस लोग के according maximum students ने 12th class में study करा हुआ होगा जैसे जैसे अपन किसी भी commodity है उसका consumption increase करते हैं उससे मिलने वाली utility है वो declining form में होती है यानि गिरते वोए क्रम में पाई जाती है मान लीजी आपको भूग लगा है फिर आपने रोटी खाना start करा एक, दो, तीन, चार, पाँच, मेक्सिमम इतनी रोटी खाई जाती है पाँच रोटी खाते हैं खाते-काते अपनी भूखे वो मिट जाती है इसलिए उसके बाद में अपन कंजूम करते हैं तो फिर negative utility अपने को मिलने लग जाती है यानि जैसे-जैसे किसी भी commodity का अलांकि ये low है वो producers पे या stockist है उन पे भी apply होता है जैसे-जैसे आप किसी particular commodity का stock increase करने लग जाते हैं उस situation में आने के बाद में उस commodity को आप धिरे-धिरे reduce करना start करेंगे और उसका simple reason होता है कि वो आपके पास में over stock हो जाती है यानि जितने requirement है उससे ज़्यादा stock हो जाता है और इसी चीज़ को consumer behavior पे apply करते हैं तो अपन consumption increase करेंगे तो उससे मिलने वाली utility है वो decrease होने लग जाती है यानि जैसे-जैसे बहुत बढ़ाया जाता है सिमान तुप्यों किता है वो घटने लग जाती है अब economics में जितने भी laws की अपन study करते हैं उसमें उसकी assumptions आती है या फिर एक word यूज आता है if other things remains constant unchanged or same यानि अन्य बातें समान रहने पे तो वो अन्य बातें कौन सी है या फिर आपकी assumptions of law of diminishing marginal utility क्या है उसके बारे में पहले देख लेते हैं जिसमें number one आता है homogeneous unit of commodity यानि कोई भी वस्तु है उसकी समरूप इकाया होनी चाहिए तभी ये लो apply होगा otherwise apply नहीं होगा मान लिजे आपने कोई भी रोटी है वो खाना start करा अब रोटी की size है वो different different हो सकती है मान लिजे ये वाली size की रोटी आप कंजूम कर रहे है तो next रोटी है वो इसी size की होनी चाहिए ये नहीं हो कि उसकी size बढ़ागर की ये कर दी जाए तो homogenous product या commodity होना चाहिए और homogenous है वो every aspect में यानि वो आपका quantity wise, quality wise और size wise तीनों case में एक समान होना चाहिए उसी case में ये लो apply होगा otherwise apply नहीं होता है फिर second आता है आपका continuity in consumption यानि उप भोग है उसमें निरंतरदा होना आवशे को होता है आपने मान लेजिए अभी एक रोटी खाई या फिर एक गंटे के बाद में दूसरी रोटी आप consume कर रहे है या फिर अपन water पे apply करें तो उसमें एक simple आपके quantity या standard unit है एक glass of water माना जाता है पानी का एक glass अभी आपने एक glass पिया फिर दो गंटे बाद में एक glass पानी ओर पी रहे है तो उस case में उससे मिलने वाली utility कम नहीं होती है इसी लिए कहते हैं कि consumption है उसमें continuity होना required होता है और continuity होगी तो उस case में जो भी आपकी want होती है वो satisfy होती जाती है और मिलने वाली utility है वो declining form में यानि diminishing form में गिरतेव करम में होती जाती है फिर थर्ड आता है adequate unit यानि उसकी समुचित इकाई होनी चाहिए समुचित इकाई है वो आपके अलग-अलग commodity की case में अलग-अलग होता है जैसे चाही की अपन बात करें तो एक cup of tea एक चाही का cup है वो उसकी standard unit हो जाता है ऐसे ही पानी की बात करें तो एक glass of water हो गया यानि पानी का एक glass हो गया रोटी एक standard size की होनी चाहिए यानि unit है वो आपकी appropriate या adequate होने चाहिए ऐसा नहीं हो कि आपने पानी पीना start करा और एक-एक बूंद आप पानी पीते जादें तो definitely आपकी प्यास है वो नहीं बुझने वाली होती है तो उसकी standard unit होनी चाहिए या फिर adequate unit है वो उसमें होनी चाहिए फिर fourth point आता है price of commodity and its substitute remains constant यानि जिस वस्तु के regarding हम law of diminishing marginal utility की study कर रहे है उसकी price और उसके substitute goods है उनकी price है उसमें कोई change नहीं आना चाहिए अगर substitute goods की price में change आता है तो definitely आप इस particular commodity को consume कर रहे है उसकी demand पे भी impact आता है मान लीजे substitute goods है वो सस्ता हो जाता है तो आप अपना main product को छोड़के substitute है उसपे shift हो जाते है और अगर उसकी price increase हो जाते है तो आप same पे उसपे बने रहते है फिर next आता है no change in mentality मानसिक इस्तिति में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए ये जो mentality की बात है ये consumer के regarding करी जा रही है अगर आपका mindset है वो बार बार या आपका mood है वो बार बार swing करता है उसमें changes आते हैं तो उस case में ये low apply नहीं हो सकता है मान लीजे अभी आपने मीठा खाया फिर उसके बार में नमकीन खा लिया तो इस type से आपका mood swing होगा उस case में law of diminishing marginal utility है वो apply न नहीं आना चाहिए फिर next आता income test fashion and habits should remains unchanged यानि कोई भी उपभोगता है उसकी आए उसकी रूची क्या है fashion क्या है आदतें क्या है वो उसमें कोई change नहीं आना चाहिए क्योंकि income जैसे ही आपकी change होती है definitely आपके preferences है वो change हो जाएंगे ऐसे ही आपकी habit change होती है उसके according दूसरी चीजें change हो जाती है fashion में कोई change आता है तो definitely आपके other चीज़ वो जैसे income है उसके भी impact आता है आपकी habits है उन सब पे भी impact आता है अगर इन में से किसी एक चीज़ में भी change आता है तो definitely law of diminishing marginal utility है वो apply नहीं होगा इसलिए इसमें यह अजूम करा जाता है कि income test fashion habits है उसमें कोई change नहीं आना चाहिए steady time duration में फिर next आता है आपका pleasure economic condition सुख में आर्थिक दशा ये low है वो pleasure economic condition में ही apply होता है माल लीजी आप sad है दुखी है तो उस case में कुछ लोग होते हैं जो emotional later होते हैं जब दुखी होते हैं तो ज़्यादा खाते हैं और उनको उससे ज़्यादा satisfaction है वो कोई भी consumer है वो pleasure economy को feel कर रहा होता है और last point जो आता है वो no demonstration effect कोई भी production प्रभाव का फरक है वो किसी consumer पर नहीं पढ़ना चाहिए in general अपन लाइप में देखते हैं तो demonstration effect होता है बट इस low को apply करने के लिए ये required होता है कि आपके उपर demonstration effect है वो ना आए अगर demonstration effect आता है तो उ उससे आपके fashion है वो change हो जाते है preferences वगरा change हो जाते हैं बाकिस सारी चीज़े हैं इन सब में change आते हैं तो ये कुछ conditions होती है या फिर adjustments हम लोग बोल सकते हैं उसके साथ में law of diminishing marginal utility apply होता है अब इसमें देखते हैं एक छोटी सी table के साथ में कि diagram इसका किस टाइप से बनता है आलाग कि इसमें total utility लेने की requirement नहीं है सिर्फ number of units और marginal utility दो चीज़ों के साथ में इसको study करा जा सकता है वह याँ पे total 6 units किसी भी commodity की ले रहा हो अब मान लीजी है mango होगा बनाना होगा apple होगा जो भी आप इसमें unit ले रहा चाहें किसी भी commodity की वो ले सकते हैं मान लीजी है first unit से marginal utility है वो 14 utils मिलता है इसे utils है और आजकल इसे monetary term में भी represent करते हैं second unit है इससे मान लीजी 12 मिलता है third unit से 9, fourth unit से 5 और fifth unit से 0 और sixth unit से मान लीजी मान लीजी माइनस 4 utility आपको मिलती है अब simple है जैसे last to last video में हम लोगों ने देखा था किस type से diagram बनाते हैं same diagram है वो यहाँ पे बनेगा बस data के according थोड़े से उसमें changes आ सकते है इसमें भी system है वो same रहेगा x-axis पे commodity है उसकी units आएंगी y-axis पे marginal utility आता है units of commodity number of units यहाँ पे total 6 लिया है हम लोगों ने 6 और इसमें 2 का skill रखा जा सकता है 4, 6, 8, 10, 12 and 14 maximum रखा है इस side minus 4 है तो minus 2 और minus 4 अब unit 1 है उससे mu है वो total 14 मिलता है system वही रहेगा 1 पे 14 जहां मिलते हैं वहाँ point लोट कर दो second unit से 12 के equivalent marginal utility फिर third unit है इससे 9 के equivalent फिर fourth unit है इससे 5 के equivalent fifth unit है इससे 0 और sixth unit है इससे minus 4 जो यहां पर आएगा इन points को मिला दो यह marginal utility curve हो जाता है इसमें जो यह full satisfaction point होता है इससे नीचे आते हैं तो इसके इसमें negative या negative आप लोगों को marginal utility मिलना start हो जाता है यानि unit 1 पे 14, 2 पे 12, फिर 3 पे 9 और उसके बाद में 4 पे 5 इस type से जो points निकलते हैं उनको मिलाने से marginal utility curve निकलता है जहां पर 0 marginal utility होती है वो full satisfaction point या पूर्ण संतुष्टी बिंदू माना जाता है अब इस diagram से भी प्रूव हो रहा है कि जैसे जैसे आप consumption बढ़ा रहे हैं पहले unit पे 14 था फिर consumption increase करा 2 पे 12 हो गया फिर consumption increase करा 3 पे 9 हो गया फिर consumption increase करा 4 पे 5 हो जाता है फिर consumption increase करा तो वो 5th unit वो हो जाती है जहां पे आप fully satisfy हो जाते हैं यानि उसके बाद में consumption increase करने की situation नहीं रहती है अब उसके बाद भी आप consumption increase करते हैं तो marginally utility है वो negative होने लग जाती है यानि low के according हम लोगों ने assume करा था या फिर low ये बोलता है कि जैसे जैसे आप consumption increase करते हैं मिलने वाली marginal utility है वो diminishing form में होती है तो यहां पे जैसे जैसे आप consumption increase करते है marginal utility है, वो diminishing form में आ जाती है तो इसमें आज के इस वीडियो में दो तीन चीज़े देखी, एक तो marginal utility होता क्या है, दूसरा marginal utility है, उसके लिए जो अपन study करते हैं, उस लोग के लिए assumptions क्या क्या होती है, और third, उसका diagrammatic representation कैसा रहता है, अब नेक्स्ट वीडियो में marginal law of diminishing marginal utility apply क्यों होता है फिर उसके criticisms हैं वो क्या-क्या होती है और इसके exceptions हैं वो क्या-क्या होते हैं, उनके बारे में discuss करेंगे, तो आज के इस वीडियो में इतना ही, thank you, जय हिंद, जय भारत